तो दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि जब से रशिया और यूक्रेन में लड़ाई शुरू हुआ है, तब से भारत के द्वारा रशिया से बड़े मात्रा में ऑयल परचेज किया जा रहा है और इसका फायदा भी भारत को हुआ है। और रिपोर्ट में हाल ही में दावा किया गया है कि भारत जो कि लगभग ना के बराबर ऑयल प्रोड्यूस करता है, वो अब यूरोप के सबसे बड़े ऑयल सप्लायर है। अब दोस्तों, ये तो भारत की तरफ से अपने दिमाग को लगा के हासिल किया गया, लेकिन अब बताया जा रहा है कि भारत रशिया से ऑयल परचेज करने के बाद अब हथियारों को भी भारत में ही मैन्युफैक्चर करने जा रहा है। मतलब जो हथियार अब तक रशिया में निर्माण होता था वो अब रशिया के जगह में भारत में निर्माण होगा। दोस्तों, रशिया और यूक्रेन के लड़ाई के कारण बीते कुछ महीनों से भारत और रशिया के बीच में हथियारों के स्पेयर पार्ट्स के सप्लाई को लेके, खास करके ऐसे हथियार जो बड़े मात्रा में भारत के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है और उसका ओरिजिन Russian है, एक डेडलॉक का सिचुएशन बना हुआ था। और रिपोर्ट में अब बताया जा रहा है कि ये डेडलॉक सिचुएशन जल्द ही हट सकता है, क्योंकि इंडिया और रशिया के वरिष्ठ अधिकारियों के बीच में हाल ही में एक मीटिंग हुआ है जिसमें यह डिसाइड किया गया है कि इस डेडलॉक को हटाया जाए और इंडियन कंपनी से Russian हथियारों के सब असेंबली और स्पेयर पार्ट्स को आउटसोर्सिंग किया जाए। रिपोर्ट के मुताबिक मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से कई सारे Russian कंपनी जो कि रशिया में हथियारों को मैन्युफैक्चर करता है, जिनमें एस फोर हंड्रेड जैसे मिसाइलों को बनाने वाले आलमाज अंते जैसे कंपनी से शुरू करके रशिया में जहाज सबमरीनों को निर्माण करने वाले company United Shipyard Corporation, Russia में हथियारों को मैन्युफैक्चर करने वाले टैक्टिकल मिसाइल कॉर्पोरेशन से शुरू करके एनपीओ जैसे technical company, even United Aircraft Corporation जो Russian सुखोई और मिग सीरीज के एयरक्राफ्टों को निर्माण करता है, उनके सामने प्रस्ताव रखा गया है कि मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को बढ़ाने के लिए उन कंपनियों के द्वारा भारत में लोकली अपनी ऑफिस खोला जाए और उसके साथ साथ भारत के लोकल कंपनियों के साथ ज्वाइंट वेंचर में उनके प्रोडक्टों को भारत में बनाया जाए या फिर भारत के कंपनियों को उनके साथ काम करने के लिए जोड़ा जाए, जिससे कि दोनों देशों के बीच के जो रिश्ता है वो तो मजबूत होगा ही, साथ में Russian हथियार भारत में भी मैन्युफैक्चर हो सकेगा। अब दोस्तों, बताया जा रहा है कि रशिया फिलहाल यूक्रेन और रशिया के लड़ाई के कारण जिस तरीके के मुश्किल में फंसा हुआ है, उसे देखते हुए भारत के इस प्रस्ताव में काफी अधिक इंटरेस्टेड है, क्योंकि इससे रशिया को स्पेयर पार्ट्स का सप्लाई भी होगा और अन्य देशों को जो रशिया स्पेयर पार्ट सप्लाई नहीं कर पा रहा है उसे भी भारत से आउटसोर्स कर पाएगा। फिलहाल दोस्तों, अगर ये भी देखा जाए तो भारत और रशिया के बीच में हथियारों के सप्लाई को लेकर एक तरीके की इशू बना हुआ है और ये इशू है पेमेंट का इशू। आप लोगों को पता होगा कि भारत बड़े मात्रा में रशिया से हथियार और ऑयल को परचेज तो कर रहा है, लेकिन भारत उतने मात्रा में रशिया को अपने प्रोडक्ट को नहीं सेल करता है। और फिलहाल यूक्रेन और रशिया के लड़ाई के कारण जो रशिया को ग्लोबल ट्रेडिंग सिस्टम या फिर कहे तो बैंकिंग सिस्टम से बाहर निकाला गया, उसके कारण अन्य करेंसीज में भी पेमेंट नहीं हो पा रहा है, जिस कारण एक तरीके से ऑल्टरनेटिव रूप में रूबल और रुपया को पेमेंट के हिसाब से इस्तेमाल किया जा रहा है। पर ट्रेड में जो इम्बैलेंस है उसके कारण भारत जो रूबल में सप्लाई कर रहा है उसका तो खर्चा भारत निकाल ले रहा है, या फिर कहे तो रूबल को तो खर्चा कर पा रहा है, लेकिन रशिया जो इंडियन करेंसी से इक्विपमेंटों को बेच रहा है उन करेंसी को India में खर्चा नहीं कर पा रहा है। अब इससे एक तरीके से इम्बैलेंस बना हुआ है, लेकिन एक्सपर्टों का मानना है कि ये इम्बैलेंस ज्यादा दिन का नहीं रहेगा और जल्दी सॉल्व हो जाएगा। पर दोस्तों, अगर इस तरीके से पेमेंट के इशू सॉल्व भी हो जाता है तब भी लड़ाई से पहले जिस तरीके से रशिया से हथियारों का सप्लाई हो रहा था और स्पेयर पार्ट्स का सप्लाई हो रहा था, उस तरीके से सप्लाई फिर से बरकरार होना लगभग इम्पॉसिबल है। और दोस्तों, अगर लड़ाई रुकता भी है तब भी ऐसे सप्लाई बरकरार करने के लिए रशिया को लंबे समय लग जाएगा, क्योंकि इकोनॉमिक प्रतिबंध तो उसके बावजूद भी नहीं उठेगा। अब ऐसे में भारत की तरफ से जो भारत में मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत हथियारों को बनाने को लेकर प्रस्ताव रखा गया है, ये रशिया के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि अगर ऐसे स्पेयर पार्ट्स भारत में बनता है तो इससे रशिया को दोहरा फायदा होगा। जैसे कि इन स्पेयर पार्ट्स को भारत अन्य रशियन कस्टमर देशों को सप्लाई कर पाएगा, जो कि रशियन हथियारों को बड़े मात्रा में इस्तेमाल कर रहे हैं और रशिया और यूक्रेन के लड़ाई के कारण रशिया से स्पेयर पार्ट्स को हासिल नहीं कर पा रहे, क्योंकि इससे उनके ऊपर वेस्टर्न देशों के प्रतिबंध लग सकता है। जबकि दूसरी तरफ इससे रशिया भी अपने स्पेयर पार्ट्स के जरूरतों को पूरा कर सकेगा और भारत से भी अगर ये सप्लाई होता है तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि दोनों देशों के बीच के ट्रेड काफी हद तक बैलेंस होगा और इस तरीके के भारत में बने हुए हथियार या स्पेयर पार्ट्स को हासिल करने के लिए रशिया को कोई अन्य करेंसी का भी इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा और भारत के बैंक में जो रशियन अकाउंट में इंडियन करेंसी मतलब रुपए पड़ा हुआ है उसका इस्तेमाल रशिया कर सकेगा। मतलब चारों तरफ से ये जो ऑप्शन है ये रशिया के लिए काफी बेनिफिट लाएगा और शायद इसे देखते हुए ही रशिया के जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर है वो फिलहाल भारत में अपने हथियारों के स्पेयर पार्ट्स को बनाने को लेकर एक तरीके से तैयार है। और दूसरी तरफ दोस्तों ये अगर भारत में बनता है तो भारत को भी फायदा होगा, क्योंकि इससे भारत में जॉब जनरेशन और इकोनॉमिकल डेवलपमेंट होगा और रशिया के साथ जो ट्रेड में इम्बैलेंस है वो भी बैलेंस की तरफ आगे बढ़ेगा। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो स्पेयर पार्ट्स के अभाव के कारण एक तरीके से इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी के भी कई सारे हथियार काफी मुश्किलों में है। और इवन तो ये भी बताया जा रहा है कि सुखोई थर्टी एम के आई जैसे एयरक्राफ्टों के कुछ ग्राउंडेड होने का भी संभावनाएं बढ़ते जा रहा है, वो भी टाला जा सकेगा। और मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के कारण एक तरीके से भारत को नॉलेज भी गेन होगा, जिससे कि आने वाले समय में भारत इन नॉलेज का इस्तेमाल करके अपने खुद के हथियारों को भी डेवलप कर सकेगा।